हिंदुओं पर जहर उगलना पड़ा भारी, Azhari के खिलाफ तीसरा केस दर्ज, गुजरात में उठी गिरफ्तारी की मांग, आतंकी संगठन से कनेक्शन की जांच। नमस्कार, कैपिटल टीवी में आपका स्वागत है और मैं आपके साथ प्रिया बिष्ट। आजकल एक मौलाना काफी सुर्खियां बटोर रहा है, लेकिन यहाँ पर खास बात यह है कि ये मौलाना अपनी अच्छाई की वजह से नहीं बल्कि लोगों को भड़काने की वजह से सुर्खियों में है और कई अंधभक्त उसका समर्थन भी कर रहे हैं। अब आप समझ ही गए होंगे कि किस मौलाना की बात हो रही है। ये मौलाना है मुफ्ती सलमान Azhari, जिसकी मुश्किलें कम होने का नाम ही नहीं ले रही है। जहां जहर उगलने के चलते मौलाना पर दो बार एक्शन हो चुका है और अब जमानत मिली तो पुलिस फिर से गिरफ्तार करने की तैयारी कर रही है। तो आज बात होगी जहर उगलने वाले मौलाना की, बात होगी फिर से गिरफ्तारी की वजह की। तो चलिए शुरू करते हैं। गुजरात में धार्मिक भावना को अपमानित करने वाला भाषण देके Maulana Mufti Salman Azhari बुरा फंस गए हैं। उसकी मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही हैं, बल्कि और ज्यादा बढ़ती ही जा रही है। जहां मौलाना पर आरोप है कि उसने अन्य समुदाय की धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंचाया। पूरी घटना की गंभीरता को देखते हुए डिप्टी एसपी, एलसीबी, एसओजी के साथ पुलिस की एक टीम ने जांच की है। तो इस बीच हिंदुओं के खिलाफ जहर उगलने वाले मौलाना Azhari के खिलाफ तीसरा मामला दर्ज किया गया है। Azhari के खिलाफ ये मामला Aravali जिले के Modasa Town police station में दर्ज किया गया है। बता दें कि Azhari ने पिछले साल दिसंबर में Modasa में एक सभा की थी, जिसमें उसने भड़काऊ भाषण दिया था। दरअसल Azhari ने 24 दिसंबर 2023 को Modasa में भाषण दिया था। ये मुकदमा पुलिस ने खुद दर्ज किया है। आरोपियों के खिलाफ एट्रोसिटी एक्ट की धाराएं भी लगाई गई हैं। आरोपियों में मुफ्ती सलमान Azhari के अलावा आयोजक इशाक का नाम भी शामिल है। इस दौरान बेहद उत्तेजक भाषण दिए गए थे। साथ ही मौलाना की गिरफ्तारी की मांग भी की गई है। इससे पहले Azhari के खिलाफ एक मामला गुजरात के जूनागढ़ और एक मामला कच्छ में दर्ज किया गया था, पहले ही दर्ज हो चुका है। जूनागढ़ के मामले में गिरफ्तारी के बाद मुफ्ती सलमान Azhari को एक दिन की रिमांड पर जेल भेजा गया था। हालांकि जूनागढ़ कोर्ट ने बुधवार 7 फरवरी को उसे जमानत दे दी। जमानत मिलते ही कच्छ पुलिस ने Azhari को गिरफ्तार कर लिया। इसके बाद कच्छ पुलिस उसे गुरुवार 8 फरवरी 2024 को कोर्ट में पेश करने लगी, जहां उसे 3 दिन की पुलिस रिमांड पर भेज दिया गया।
मुफ्ती सलमान Azhari फिलहाल पुलिस हिरासत में है। अब ये लगभग साफ हो चुका है कि यदि Azhari को कच्छ मामले में जमानत मिलती है तो पुलिस उसे अरावली मामले में गिरफ्तार करेगी। उसके बाद उसे कोर्ट में पेश करके रिमांड मांगेगी। इसी बीच Gujarat Police का आतंकवाद निरोध दस्ता यानी कि ATS मुफ्ती सलमान Azhari द्वारा संचालित तीनों ट्रस्टों की फंडिंग की जांच कर रहा है। आपको बता दें कि बीते दिनों सबसे पहले Azhari को Gujarat Police ने Mumbai में उसके Ghatkopar स्थित आवास से उठाया था। इसके बाद उसके समर्थकों ने बवाल कर दिया था और सड़क को रोक दिया था। इतना ही नहीं, बड़ी संख्या में स्थानीय मुस्लिम Azhari के समर्थन में पुलिस स्टेशन में जमा हो गए थे। उन्होंने पुलिस स्टेशन में जाम लगा दिया था। हालांकि बाद में पुलिस Azhari को लेकर जूनागढ़ गई। वहीं बता दें कि मौलाना सलमान Azhari के खिलाफ Mumbai में भी एक मामला दर्ज कर लिया गया है। Mumbai में उसके साथ ही दो और लोगों के खिलाफ मामला दर्ज किया गया है। Mumbai में मौलाना के खिलाफ धारा एक सौ तिरपन सी, पाँच सौ पाँच दो, एक सौ अट्ठासी और एक सौ चौदह के अंतर्गत मामला दर्ज किया गया है। दरअसल गुजरात में अपने भाषण के दौरान सलमान Azhari ने बेहद भड़काऊ भाषण दिया था। उसने अपने भाषण में हिंदुओं के लिए जहर उगला था और हिंदुओं की तुलना कुत्तों से की थी, जिसके बाद Gujarat ATS ने इस पर एक्शन लिया। पहले आयोजकों को अरेस्ट किया गया, उसके बाद सलमान Azhari को लेने Mumbai गए, जहां मुस्लिम कट्टरपंथियों ने थाने का घेराव भी किया। हालांकि पुलिस ने सूझबूझ से Azhari से उन्हें समझाने को कहा और बवाल शांत होने के बाद वो उसे हिरासत में लेकर जूनागढ़ लाए। वहीं आपको बता दें कि गुजरात के जूनागढ़ में भड़काऊ भाषण वाले सलमान Azhari पर सिर्फ गुजरात और Mumbai में नहीं बल्कि अन्य राज्यों में भी एफआईआर दर्ज है। ये शिकायतें बताती हैं कि Azhari का आपराधिक इतिहास कैसा है। उस पर कभी भड़काऊ भाषण देने के आरोप लगे हैं तो कभी हिंसक गतिविधियों में शामिल होने के। तो चलिए अब आपको Azhari के खिलाफ दर्ज मामले की जानकारी बताते हैं। जो मामले सामने आए हैं वो सारे मामले 2015 के बाद के हैं। उससे पहले अगर कोई शिकायत दर्ज हुई थी तो उसकी जानकारी अभी नहीं है। अगर मामला 2015 से पहले का दर्ज हुआ है तो ये संख्या और भी ज्यादा बढ़ सकती है। अभी तक जो ब्यौरा सामने आया है उसके मुताबिक सलमान Azhari के खिलाफ 11 एफआईआर पहले से दर्ज है। Azhari के खिलाफ पहली एफआईआर पुरानी हुबली पुलिस स्टेशन धारवाड़ कर्नाटक में 14 दिसंबर 2015 को दर्ज की गई थी। केस में आईपीसी की धारा 143, 147, 148, 153, 427 और एक सौ उनचास लगाई गई थी। दूसरी एफआईआर भी old Hubli police station Karnataka में दर्ज की गई, लेकिन एक दिन बाद यानी कि 15 दिसंबर 2015 को हुबली पुलिस स्टेशन में दर्ज इस एफआईआर में आईपीसी की धारा वही 143, 147, 148, 153, 427, 149 और संपत्ति क्षति से संबंधित धाराओं के तहत अपराध दर्ज किया गया था। वहीं Azhari के खिलाफ एक साथ चार एफआईआर भी 15 दिसंबर 2015 को दर्ज की गई।
शिकायत धारवाड़ कर्नाटक कस्बा पेठ पुलिस स्टेशन में दर्ज की गई थी। एफआईआर आईपीसी की धारा 143, 147, 148, 153, 427 और एक सौ उनचास के तहत दर्ज की गई थी। फिर Azhari के खिलाफ आठवीं एफआईआर 5 अप्रैल 2017 को दर्ज की गई, वो भी कस्बा पेठ पुलिस स्टेशन में दर्ज की गई थी। केस को आईपीसी की धारा 143, 147, 148, 153, 427 और एक सौ उनचास के तहत दर्ज किया गया था। नवी एफआईआर 26 अप्रैल 2021 को Mumbai के Vikhroli park site police station में दर्ज की गई थी। आईपीसी की धारा एक सौ पिचानवे ए के तहत दर्ज किया गया था। इस मामले में पुलिस ने कोर्ट में ए समरी दाखिल की थी। दसवीं शिकायत गुजरात के जूनागढ़ में दर्ज की गई। मुफ्ती सलमान Azhari ने जूनागढ़ आकर भड़काऊ भाषण दिया था, जिसके बाद जूनागढ़ पुलिस ने संज्ञान लेते हुए एफआईआर दर्ज की। एफआईआर आईपीसी की धारा एक सौ तिरपन बी, पाँच सौ पाँच दो, एक सौ अट्ठासी और एक सौ चौदह के तहत दर्ज की गई थी। इस मामले पर कार्रवाई अभी चल रही है। ग्यारहवीं एफआईआर भी गुजरात में ही दर्ज की गई, लेकिन ये कच्छ में समखियाली पुलिस स्टेशन में दर्ज की गई है। दरअसल जूनागढ़ में भड़काऊ भाषण देने से पहले Azhari ने कच्छ में भी भड़काऊ भाषण दिया था। इस संबंध में कच्छ पुलिस ने मामला भी दर्ज कर लिया है। जानकारी से पता चलता है कि 14 और 15 दिसंबर 2015 को Azhari के खिलाफ कुल मिलाकर 8 एफआईआर दर्ज की गई थी। ये सभी शिकायतें कर्नाटक में दर्ज हुई थी और इसमें लगाई गई धाराएं भी एक जैसी हैं। अब सिर्फ 2 दिन में सामने आए 8 अपराध और सभी अपराध की धाराएं एक जैसी होने से पता लग सकता है कि Azhari ने कैसे क्या-क्या किया है। जो सारी आईपीसी की धारा Azhari पर लगी है, चलिए उन्हें समझते हैं। धारा 143, 147, 148, 153, 427 और एक सौ उनचास के तहत सारी दर्ज की गई हैं। ये भी पता चलेगा कि Azhari का आपराधिक इतिहास कैसा रहा है। Azhari के खिलाफ लगाई गई धाराओं से पता चलता है कि उसकी प्रवृत्ति कैसी है। अब जरा Azhari के खिलाफ लगाई गई धाराओं पर गौर करते हैं। धारा 143 तब लागू की जाती है जब कोई व्यक्ति किसी गैर कानूनी सभा में भाग लेता है। धारा एक सौ सैंतालीस तब लागू की जाती है जब कोई व्यक्ति सांप्रदायिक दंगों, हिंसा में भाग लेकर शांति भंग करने की कोशिश करता है। धारा 148 तब लगाई जाती है जब कोई व्यक्ति किसी घातक हथियार के साथ दंगे में भाग लेता है। और धारा एक सौ तिरपन तब जोड़ी जाती है जब कोई व्यक्ति भड़काऊ भाषण देकर भीड़ को भड़काने की कोशिश करता है और धार्मिक सांप्रदायिक सौहार्द बिगाड़ने की कोशिश करता है। धारा एक सौ उनचास भी तभी जोड़ी जाती है जब कोई व्यक्ति किसी निषिद्ध सभा में भाग लेता है और धारा 427 तब लगाई जाती है जब किसी व्यक्ति ने कोई ऐसा कार्य किया हो जिससे दूसरे पक्ष को 50 रुपए या उससे अधिक का नुकसान हुआ हो। सीधे कहें कि इस धारा के तहत किसी की संपत्ति को नष्ट करना या तोड़फोड़ करना एक अपराध माना जाता है। अब अगर इन सभी धाराओं की समीक्षा की जाए तो पता चलता है कि मुफ्ती सलमान Azhari का आपराधिक इतिहास है और वो ऐसे अपराधों में शामिल हैं जिनके कारण उस पर ये सारी एफआईआर लगाई गई।
अब एटीएस उसके खिलाफ गहनता से जांच भी कर रही है। उसके तीन ट्रस्ट भी संदेह के घेरे में है। साथ ही आतंकी संगठन से कनेक्शन की भी जांच की जा रही है। दरअसल सलमान Azhari की गिरफ्तारी को लेकर सूफी ख्वानखा एसोसिएशन के अध्यक्ष सूफी मोहम्मद कोसर हसन ने इस कार्रवाई की तारीफ करते हुए बताया कि Azhari सांप्रदायिक तनाव भड़काने और मुस्लिम युवाओं के बीच मजहबी नफरत को बढ़ावा देने में शामिल है। उन्होंने सलमान Azhari पर आरोप लगाया कि वो तबलीगी जमात के पैटर्न को फॉलो करके हिंदू मुस्लिम करता है। इसके अलावा वो गजवा ए हिंद प्रोजेक्ट की गतिविधियों में भी संलिप्त है। Azhari ने अपनी तालीम मिस्र से ली है और हमास जैसा तंत्र भारत में भी लाना चाहता है। उन्होंने ये भी बताया कि Azhari के विरुद्ध तो हुबली और धारवाड़ में भी दंगे करवाने के मामले में केस दर्ज है। उन्होंने ये भी अपील की है कि Azhari का पाकिस्तानी कनेक्शन है तो इसकी जांच की जाए। उन्होंने इस बात पर जोर दिया है कि जो लोग भारत में रहकर पाकिस्तानी आतंकियों को समर्थन देते हैं उन पर नजर रखनी चाहिए। स्पेशल स्टोरी में फिलहाल के लिए इतना ही। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए capital TV uttar pradesh. नमस्कार।